Student, welcome back. आज हम Psychology के कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके सामने लेकर आए हैं, जो कि आपके जो आप चाहे आप Ugcnet की तैयारी कर रहे हो या फिर HTET की या किसी भी स्टेट के टेट की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, उसमें ये क्वेश्चन आ जाते हैं। तो ये Psychology के महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहें। तो शुरू करते हैं। Which among the following is not a school of psychology? School of psychology की बात हो रही है कि इनमें से स्कूल ऑफ Psychology कौन सा नहीं है। तो जो फंक्शनलिज्म है वो भी Psychology का स्कूल है, स्ट्रक्चरलिज्म है वो भी स्कूल Psychology का स्कूल है, जेस्टाल्ट ये भी एक Psychology का स्कूल है, परंतु जो कम्युनिज्म जो है वो Psychology स्कूल नहीं है, इस, इसलिए इसका जो आंसर होगा वो आंसर डी होगा, आंसर फोर। नेक्स्ट है, तो ये हम हिंदी में भी यहाँ से पढ़ सकते हैं अगर आपको इंग्लिश की दिक्कत हो रही है तो। इसमें कौन सा वैज्ञानिक स्कूल नहीं है, मनोवैज्ञानिक स्कूल नहीं है, तो साम्यवाद जो है इस क्वेश्चन का आंसर होगा साम्यवाद। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Phi phenomena is an example of, phi phenomena क्या होता है? फाइव फिनोमिना के बारे में थोड़ा सा मैं बताता हूँ कि जब कोई ऑब्जेक्ट मूव ना कर रहा हो परंतु हमारी आंखों को लग रहा है कि वो हिल रहा है, एक जगह से दूसरी जगह चल रहा है, तो उसको फाइव फिनोमिना बोलते हैं। तो ये ज़्यादातर कब होता है? ये ज-, जैसे दिवाली पे जो छोटे बल्ब जलाए जाते हैं घरों के डेकोरेशन के लिए, तो वो मूव करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, परंतु अगर हम उसकी फिजिकल लोकेशन को देखें तो वो अपनी जगह से नहीं हिलते, परंतु जो उनकी लाइट है वो मूव करती है, तो वो फाइव फिनोमिना कहलाता है। कि जबकि जो लाइट बल्ब था, जो छोटे बल्ब थे वो एक जगह पर है, परंतु जो, अ, उनकी लाइट है वो ऐसा लगता है जैसे वो चल रही हो दीवारों पर, एक जगह से दूसरी जगह जा रही हो, तो वो जो चलना है वो हमारी आंखों का भ्रम है, वो क्या है, वो फाइव फिनोमिना है। क्योंकि उनके जो रेगुलेशन की जो स्पीड होती है वो इसी हिसाब से निर्धारित की जाती है ताकि हमें वो रेगुलेट जब होते हैं वो तो ऐसा लगता है कि वो, अ, एक दिशा से दूसरी दिशा में मूव कर रहे हैं। तो ये है एपरेंट मोशन। एपरेंट मोशन होता है कि जब कोई चीज़ वास्तव में ना हिल रही हो, चल रही हो, परंतु हमें, अ, हमारी आई साइट पे वो नज़र आ रही हो कि वह चल रही है, तो वो एपरेंट मोशन कहलाता है। तो learning फिनोमिना का इससे कोई, कोई संबंध नहीं है। और ये इसकी हिंदी का की गई है इस क्वेश्चन की, आभासी गति इसको बोलते हैं हम हिंदी में, तो यही इसका आंसर कहलाएगा। फर्स्ट जो है एपरेंट मोशन जो है इसका आंसर होगा। हेलुसिनेशंस, learning फिनोमिना जो है वो अलग चीज़ है, learning में learning से रिलेटेड आ जाती हैं फैक्ट। हेलुसिनेशन वो होता है कि बिना किसी भी कुछ हमें दिखाई नहीं दे रहा, परंतु बिना किसी ऑब्जेक्ट के हमें कुछ कुछ दिखाई देने लग जाता है, वो हेलुसिनेशन कहलाता है। विभ्रम कहते हैं हम, भ्रम से भी ऊपर, तो विभ्रम में ऑब्जेक्ट नहीं है फिर भी कुछ दिख रहा है।
उसके बाद आता term achievement motivation is associate with. Achievement motivation जो है उपलब्धि प्रेरणा शब्द का संबंध किससे है? मैकलेलैंड, मैकडूगल्स, मॉरर और मास्लो। तो ये जो अचीवमेंट मोटिवेशन है इस पे सबसे ज़्यादा जो कार्य है वो मैकलेलैंड ने किया है, तो आंसर वन आ जाएगा। मैकडूगल, इन्होंने इंस्टिंक्ट, इंस्टिंक्ट के ऊपर काम किया है। इंस्टिंक्ट जो होती हैं हमारे, जो इंस्टिंक्ट है वो हमारी बायोलॉजिकल ज़रूरतों से रिलेटेड होती हैं। उसके बाद आता है मावरर। मावरर ने टू फैक्टर थ्योरी दी थी और मास्लो ने सेल्फ एक्चुअलाइजेशन का जो थ्योरी थी वो उन्होंने दी थी। Next, next who proposed that felt emotion are the perception of bodily change. कि ये कौन कहता है कि जो इमोशंस हैं शारीरिक परिवर्तनों के प्रत्यक्षीकरण से ही संवेगों का जो एहसास होता है। कि शारीरिक परिवर्तन का मतलब है कि जब हम एक संवेग है, मतलब आपको संवेगों का पता है इमोशंस का, तो वो इमोशन हमें शारीरिक परिवर्तनों के बाद, मतलब हम, अ, जैसे कि किसने ये कहा है, तो जेम्स लांजे हैं, जो ये फर्स्ट आंसर है इसका। जेम्स लांजे ये कहते हैं कि जो इमोशंस हैं हमें, अ, बॉडली perception के बाद ही पता चलता है, बॉडली चेंज में हो। मतलब कि जैसे कोई व्यक्ति डॉग से डरता है, सामने उसको डॉग दिख गया तो वो भागने लग गया, तो भागा क्यों? क्योंकि वो डर गया था। मतलब पहले वो डरा नहीं है, पहले वो भागा है, मतलब बॉडी चेंज उसमें पहले हुए हैं, डर का जो इमोशन था वो बाद में हुआ है। तो उसको हम, अ, इमोशन, ये जेम्स लांजे की थ्योरी ऐसा बोलती है, मैं नहीं कह रहा हूँ, जेम्स लांजे ऐसा कहता है कि जो इमोशन है पहले बॉडीली चेंज होते हैं, उसके बाद हमें इमोशन होता है। मतलब हम डर के मारे भागते पहले हैं, डरते बाद में हैं, तो जेम्स लांजे ऐसा बोलते हैं। तो नेक्स्ट है the lobe which is mainly concern with visual information. कि हमारे ब्रेन में चार लोब दे रखी हैं, अ, frontal lobe, temporal lobe, occipital और पेरिटल। तो जो ये लोब्स हैं, फ्रंटल लोब जो जहाँ हमारा माथा होता है इसको हम फ्रंटल लोब बोलते हैं। टेम्पोरल लोब जो हमारे कान होते हैं, कान वाली साइड, उसको टेम्पोरल लोब बोलते हैं। ऑक्सीपिटल होता है हमारे जो गर्दन के पिछले सा हिस्सा होता है उसके ऊपर, आ, कानों के बैक साइड में, उसको हम टेम ऑक्सीपिटल लोब बोलते हैं। पेरिटल होता है सिर के ऊपर वाला भाग, आ, तो उसको पेरिटल लोब बोलते हैं। तो अब हम पूछा गया है कि जो हमारी विजुअल इंफॉर्मेशन को, अ, हमारे, अ, वो कौन सी लोब है जो हमारी विजुअल इंफॉर्मेशन को पहुंचाती है।
विजुअल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड। तो ये इसको आप क्वेश्चन इसका कट गया है, तो ये आंसर लिखे गए हैं। तो शंखपाली, शंखपाली होता है कान, जहाँ से हमें हमारी ऑडिटरी इंफॉर्मेशन जो होती है, सुनने से संबंधित इंफॉर्मेशन है जो हमारी ब्रेन में जाती हैं। ऑक्सीपिटल होता है हमारी आँख से रिलेटेड, जिसमें हमारी दृष्टि से संबंधित जो इंफॉर्मेशन है, विजुअल इंफॉर्मेशन है, वो हमारी जो सेकंड ऑप्शन है इसका आंसर। तो ये हमारी विजुअल इंफॉर्मेशन से रिलेटेड इस लोब में जाके हमें सूचनाएँ मिलती हैं। तो पेरिटल हमारे जो ऊपर का हिस्सा है सबसे ऊपर, और फ्रंटल लोब है जो जिसको हम फोरहेड माथा बोलते हैं, माथे के बैक साइड में उसका फ्रंटल लोब है, जहाँ पर हमारी थिंकिंग perception जो है, मेजर प्रोसेस जो है हमारे चलते रहते हैं। तो ये हमारी फोर लोब्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the German word Gestalt mean. तो जेस्टाल्ट मीन ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ आया हुआ है। जेस्टाल्ट का मीनिंग क्या है, और इसमें दो क्वेश्चन बन सकते हैं कि जेस्टाल्ट किस भाषा का वर्ड है। तो हमें ये नहीं है कि हमने सिर्फ क्वेश्चन पढ़ लिया और उसका आंसर ढूंढ लिया और छुट्टी, तो हमने ये भी देखना कि इससे इस क्वेश्चन के अंदर और भी कोई क्वेश्चन बन सकता है। तो जर्मन वर्ड जेस्टाल्ट मीन, इसका मीन होता है हुल। जेस्टाल्ट का मतलब है कि जेस्टाल्टवादी मानते हैं कि हम किसी भी चीज़ को परसीव जब करते हैं, प्रत्यक्षीकरण करते हैं, तो हम उसको समग्र, जेस्टाल्ट समग्र होता है, हुल होता है कि पूर्ण रूप से हम उसको देखते हैं। ये नहीं कि हम अगर किसी व्यक्ति को देख रहे हैं, हम उसके आंखों को अलग से देखेंगे, उसके माथे को अलग से देखेंगे, आईब्रो को अलग से देखेंगे, उसके नोज़ को अलग से देखेंगे, नहीं, हम उसके पूरे चेहरे को ही देखते हैं, उसका चेहरा क्या है, कैसा है, वो वो चीज़ है। जब हम पूर्ण रूप में किसी चीज़ को देखते हैं, एज ए होल देखते हैं, तो हम वो जेस्टाल्ट का मीनिंग भी होल है। इसलिए उन्होंने अपनी थ्योरी होल perception के होल सिद्धांत से रिलेटेड उनकी थ्योरी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है intelligence test developed by Binet and Simon. Binet और साइमन ने इंटेलिजेंस को जो टेस्ट डेवलप किया था वो कब किया था? 1815 में, 1845 में, 1819 में, या फिर 1905 में, 1905 में। तो ये 1905 में जो उन्होंने अपना जो बुद्धि का परीक्षण दिया था बिने और साइमन ने, तो इसका आंसर बन जाएगा फाइव, फोर नंबर। तो ये फोर्थ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है personality is a dynamic organization within the individual of those psycho psychophysical system that determine his unique adjustment to his environment. तो ये definition, who has given this definition, तो ये डेफिनेशन जो है वो आलपोर्ट की दी हुई डेफिनेशन है। तो इसका जो सही आंसर है वो आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नाइन है, व्यक्तिगत की सबसे अच्छी परिभाषा देने के पूर्व अल्पोर्ट ने उस समय कितनी परिभाषाओं को संग्रहित किया? How many definition of that time did Allport collect before giving the best definition of personality? तो पर्सनैलिटी की जो लास्ट डेफिनेशन देने के पहले उसने कितनी परिभाषाओं पे काम किया? तो मतलब वो बनाता रहा, देखा कि ये सही है या गलत है, उसको छोड़ दिया, फिर अगली और बनाई, फिर तो इस तरह से वो बनाते बनाते उसने फोर्टी नाइन जो डेफिनेशन थी वो दी। और उसके बाद जो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ी थी वो डेफिनेशन फिफ्टी नंबर की डेफिनेशन है। तो याद रखना कि उन्होंने फोर्टी नाइन डेफिनेशन जो दी थी वो तो पहले दी थी, अब लिख बनाई, तो उसके बाद जो अब जो प्रचलन में थी चल रही है वो फिफ्टी नंबर की डेफिनेशन है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से एक व्यक्तित्व का प्रकार Sheldon, which of the following type of personality is given by Sheldon. Sheldon के कौन सा टाइप दिया है? सेल्डन ने, सेल्डन के तीन प्रकार थे, सेल्डन ने जो दिए थे एंडोमार्फी, मेसोमार्फी, एक्टोमार्फी। तो इसमें आप देख सकते हैं मैंने तीन बोल दिए हैं, एंडोमार्फी, मेसोमार्फी और एक्टोमार्फी। तो इसमें से मेस, मेसोमार्फी तो हमें दिख रहा है, तो इसका मतलब यही हमारा आंसर है। तो डायस्प्लास्टिक, एथलेटिक, पिकनिक, ये जो टाइप हैं, तो ये जो तीन टाइप हैं वो हमारे क्रेशेमर ने दिए हैं, जो कि जर्मन साइकेट्रिस्ट थे, परंतु मेसोमॉर्फी जो था शेल्डन के द्वारा दिया गया था। तो ये थे हमारे टेन क्वेश्चन, काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे। आपके इनमें से कितने क्वेश्चन ठीक थे वो आप हमें कमेंट करके बताएंगे। आप हमें कमेंट करके बताएंगे कितने क्वेश्चन आपके ठीक हैं और आपको वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ये बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। और मिलते हैं एक नई वीडियो में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ। Have a good day.